Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं मोनिका गुली और आपके लिए नेक्स्ट क्विज लेके आई हूं animal husbandry की। आप जैसे कि आपको पता है, animal husbandry आपके ग्राम सचिव, Haryana Police, पटवारी, एचएससी के जितने भी एग्जाम हैं सभी के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और इससे क्वेश्चन जरूर पूछा जाता है। हाल ही में बिजली विभाग में भी इससे क्वेश्चन पूछा गया था, वो भी मैंने इंक्लूड किए हैं जो क्वेश्चन अभी दो महीने पहले बिजली विभाग के पेपर वाले जो animal husbandry में पूछे गए थे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पैटर्न वही रहेगा, सभी को पाँच सेकंड का टाइम दिया जाएगा आंसर देने के लिए। इतने टाइम में आप अपना एनालिसिस कर सकते हैं कि आपको आता है या नहीं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सभी को अपना स्कोर जरूर काउंट करना और एंड में बता के जाना। और हाँ, एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, आज की जो animal husbandry की वीडियो है ना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि एंड में मैंने आपको और बीच में बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस कराए हैं, जैसे कि मुख्यालय और बोर्ड। वैसे तो ये सारे क्वेश्चन प्रीवियस ईयर के होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, लेकिन एंड में मैंने आज आपको मुख्यालय, बोर्ड, मेन मेन चीज़ें वो सब डलवा के कराई हैं। तो वीडियो को अंत तक देखिएगा, आज बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो आज की। तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। आज तीन सौ एकवां क्वेश्चन मैं करा रही हूँ। इससे पहले मैं आपको छह सीरीज और करा चुकी हूँ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की, जो पहले एचएससी के एग्जाम में पूछे गए। तो किसी ने वो ना देखी हो तो बाद में देख लेना, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएंगी, आई बटन में भी मिल जाएंगी और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी। ना मिले तो एंड में मुझसे लिंक मांग लीजिएगा। ओके, वीडियो पूरी होने के बाद वैसे आपको प्लेलिस्ट में सारी वीडियोस मिल जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पैगिंग किस फसल में होने वाली एक लाभकारी प्रक्रिया है? तो इसमें मैं आपको टाइम नहीं दूंगी, वैसे भी काफी देर हो गई है। तो इसका आंसर क्या है? मूंगफली। मूंगफली में होने वाली एक बहुत महत्वपूर्ण प्रक्रिया है pegging. Very very important question. Okay, कौन सी ऐसी फसल है जो दलहनी है परंतु इसकी उपयोगिता के कारण इसे तिलहनी वर्ग में रखा गया है? तो ऐसी कौन सी फसल है जो है तो दलहनी लेकिन जो इसकी उपयोगिता है इसके कारण इसे तिलहनी वर्ग में रखा गया है? जल्दी से आंसर दीजिए, बस पांच सेकंड का टाइम है सभी के पास, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी। चलिए टाइम अप होता है, आंसर होगा इसका सोयाबीन। सोयाबीन ऐसी फसल है जो दलहनी है परंतु इसे तिलहनी वर्ग में रखा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन में लगभग कितने प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? तो सोयाबीन में कितने प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है? जल्दी से आंसर बताइए, बस पांच सेकंड का टाइम है सभी के पास। देखिए, अगर किसी को लग रहा है कि मैं फास्ट आंसर दे रही हूँ, जल्दी जल्दी करा रही हूँ, तो आप वीडियो को पॉज करके आंसर दे सकते हैं, क्योंकि मैं नहीं चाहती आपका टाइम वेस्ट हो, इसलिए मैं जल्दी जल्दी बता देती हूँ आपको। ऑप्शन तो आप वीडियो को पॉज करके भी देख सकते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? चालीस से पैंतालीस प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है सोयाबीन में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये हरियाणा के एग्जाम्स में नहीं, रेलवे के एग्जाम्स में भी पूछा गया है। भारत का सरसों के उत्पादन में कौन सा स्थान है? तो भारत का सरसों के उत्पादन में कौन सा स्थान है? जल्दी से बताइए, ऑप्शन ए, बी, सी या डी, जल्दी जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर। चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, फाइव सेकंड्स कंप्लीट। इसका आंसर क्या होगा? प्रथम। सरसों के उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है। जिस जिसमें भारत का प्रथम स्थान है वो आपको याद होने चाहिए। जैसे कि एक तो सरसों के उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है, एक कुसुम के उत्पादन में भारत का प्रथम स्थान है, कपास के उत्पादन में भी भारत नंबर वन पर है, जूट के उत्पादन में, भी भारत बहुत ज्यादा जूट उत्पादन करता है। ओके, तो आपको पता होना चाहिए भारत जिस जिसमें भी प्रथम हो, बहुत इंपॉर्टेंट है ये क्वेश्चन इस टाइप के। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, 305। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सोयाबीन की निम्न में से कौन सी किस्में हैं? अब देखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, जल्दी से बताइए सोयाबीन की इनमें से कौन सी किस्में हैं? ऑप्शन ए बी सी या डी, जल्दी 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 आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स। चलिए जल्दी, चलिए टाइम अप होता है। इसका आंसर क्या होगा? उपयुक्त दोनों, यानी कि पूसा सत्तानवे बारह और पूसा अट्ठानवे चौदह दोनों ही सोयाबीन की किस्में और सोयाबीन की ये दो ही किस्में हैं, इसलिए कोई दिक्कत भी नहीं है याद करने में। देखो सत्तानवे बारह, सत्तानवे क्या क्या आता है, अट्ठानवे आता है। तो देखिए दोनों किस्मों में क्या आ रहा है, पहली में पहले नंबर पर क्या आ रहा है सत्तानवे और दूसरी वाली किस्म में क्या आ रहा है पूसा के बाद अट्ठानवे। ओके, तो आप इस तरीके से इसको याद रख सकते हैं। ओके, सूरजमुखी के तेल में ऐसा क्या पाया जाता है जो कोलेस्ट्रॉल को साफ करता है? यानी कि जो हार्ट अटैक के पेशेंट होते हैं ना, हार्ट अटैक किस वजह से होता है? कोलेस्ट्रॉल बढ़ने की वजह से। तो सूरजमुखी के तेल जो है वो कोलेस्ट्रॉल के पेशेंट्स के लिए बहुत अच्छा होता है, कोलेस्ट्रॉल को साफ करता है। तो ऐसा क्या पाया जाता है उसके तेल में जो वो कोलेस्ट्रॉल को साफ करता है? जल्दी से बताइए सभी स्टूडेंट्स आंसर, इसका क्या आंसर होगा? चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर होगा लाइनोलिक अम्ल। ओके, लिनोलिक एसिड जो होता है वो पाया जाता है सूरजमुखी के तेल में, जो कोलेस्ट्रॉल को साफ करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी ऐसी फसल है जो उत्तर भारत में खरीफ की फसल है इनमें से और दक्षिण भारत में रबी की फसल है? तो जल्दी से बताइए। देखिए आज का सेशन बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप खुद देख लीजिएगा क्वेश्चंस का लेवल कितना अच्छा है और क्वेश्चंस कितने अच्छे हैं। एंड तक आपको क्वेश्चंस बहुत अच्छे मिलेंगे, तो वीडियो एंड तक देखिएगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा तिल। ओके, इसका आंसर क्या है? तिल। तिल की फसल ऐसी है जो यहाँ पर कौन सी है? ओके, एक तो यहाँ पर तो खरीफ की है और वहां पर जो साउथ इंडिया है वहां पर कौन सी फसल है? ये रबी की फसल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से किसका उपयोग वाटरप्रूफ क्लॉथ के निर्माण में होता है? तो वाटरप्रूफ क्लॉथ के निर्माण में इसमें से किसका यूज होता है? तो इसका आंसर क्या होगा? कुसुम। कुसुम जो होता है उसका यूज होता है वाटरप्रूफ क्लॉथ्स के निर्माण में। इसका भारत नंबर वन पर है इसके उत्पादन में। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं? तो कपास की कितनी प्रजातियां पाई जाती हैं जल्दी से बताइए। चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर होगा कपास की दो प्रजातियां पाई जाती हैं। ओके, अब दो प्रजातियां कौन सी होती हैं? देखिए मैं जो भी पॉइंट बता रही हूँ ना ध्यान से सुनिएगा, सिर्फ क्वेश्चन को रटिएगा मत। आपको पता है हरियाणा के पेपर में अब जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं घुमा के पूछे जा रहे हैं, तो मेरा हर एक पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ठीक है। आंसर के अलावा जो पॉइंट मैं बताती हूँ हर पॉइंट ध्यान से सुनना है, बहुत इंपॉर्टेंट है पेपर के लिए। तो इसका आंसर होगा देसी कपास और अमेरिका कपास। दो तरह की किस्में कौन सी है कपास की? एक तो देसी कपास और एक अमेरिकन कपास। ओके, जूट प्रति हेक्टेयर उपज में किसका प्रथम स्थान है? तो जूट के उत्पादन में किसका प्रथम स्थान है? जल्दी से बताइए क्या होगा इसका आंसर। फाइव सेकंड्स का टाइम है सभी के पास, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स।
चलिए टाइम अप होता है। इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा उड़ीसा। जूट प्रति हेक्टेयर उपज में किसका प्रथम स्थान है? उड़ीसा का प्रथम स्थान है। लेकिन अगर पूछा जाए जूट के उपज में प्रथम स्थान किसका है तो आंसर पश्चिम बंगाल आएगा, और यदि जूट प्रति हेक्टेयर उपज आए ना तो आंसर उड़ीसा आएगा। क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होना है, ओके, इसलिए मैं आपको साथ साथ पॉइंट्स बताती हूँ ताकि आपको सब कुछ क्लियर रहे और पेपर में आप कंफ्यूज ना हो। रेड रोट किस फसल का रोग है? तो रेड रोट किस फसल का रोग है इनमें से जल्दी से बताइए, रेड रोट किस फसल का रोग है? I hope इसका तो आपको पता ही होगा, पेपर में पता नहीं कितनी बार अब क्वेश्चन पूछा गया है, सिर्फ हरियाणा के एग्जाम्स में नहीं रेलवे के एग्जाम्स में भी क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका आंसर क्या होगा? गन्ना। रेड रोट किसका रोग है? गन्ने का रोग है। Okay, very very important question. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गन्ना पकते समय किस वजह से शर्करा की मात्रा घट जाती है? यानी कि जो गन्ना पकता है ना उसमें शक्कर यानी कि जो मीठापन होता है ना, आपको पता है गन्ने से ही क्या बनती है, चीनी बनती है, तो उसमें वो मिठास घट जाती है, तो वो किस वजह से घट जाती है? जल्दी से बताइए, ऑप्शंस में से क्या आंसर होगा? चीनी की मात्रा क्यों घटती है? तो चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ। इसका आंसर होगा पाला गिरने से। अगर पाला गिरता है तो शर्करा की मात्रा घट जाती है गन्ने में। Next question, Indian Institute of Sugar Technology कहाँ है? तो बताइए जल्दी से, Indian Institute of Sugar Technology कहाँ है इनमें से? क्या होगा इसका आंसर? ए बी सी या डी? जल्दी बताइए, बस पांच सेकंड का टाइम है सभी के पास। वैसे इसका आंसर सभी को पता होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा कानपुर। कानपुर जो कि यूपी में है, वहां पर Indian Institute of Sugar Technology है। Very very important question. Sugar की जो पहली मिल लगाई गई थी ना, वो भी यूपी में ही लगाई गई थी। ओके, और कब लगाई गई थी? 1903 में। ठीक है, ये सन भी याद रखना आपको, 1903 में। प्रीवियस ईयर के जो Animal Husbandry के क्वेश्चन कराए हैं मैंने पिछली सीरीज में, उसमें मैं आपको बता चुकी हूँ। किसी ने वो वीडियोस ना देखी हो तो उनको भी देख लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो, पेपर्स में आ चुके हैं, कई बार पूछे गए हैं। गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है? अब देखिए डिफरेंस है, वो शुगर था, ये गन्ना है। तो गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है इनमें से जल्दी से बताइए, गन्ना अनुसंधान केंद्र कहाँ है? तो इसका आंसर क्या होगा? कोयम्बटूर। कोयम्बटूर में है गन्ना अनुसंधान केंद्र। और कोयम्बटूर कहाँ पर है? तमिलनाडु में। ऑप्शन में कोयम्बटूर भी आ सकता है और तमिलनाडु भी आ सकता है, तो दोनों ही पता होने चाहिए आपको। तंबाकू किन के द्वारा भारत में लाई गई? तो तंबाकू किन के द्वारा भारत में लाई गई, जल्दी से बताइए इसका आंसर। ये भी प्रीवियस ईयर में क्वेश्चन पूछा गया है, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स। तो चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ। इसका आंसर होगा पुर्तगाली। पुर्तगालियों द्वारा तंबाकू भारत में लाई गई थी और ये जहांगीर के शासनकाल में लाई गई थी। आपको पता है ना, अकबर का बेटा था जहांगीर, उनके शासनकाल में लाया गया था पुर्तगालियों द्वारा। विश्व में तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक व उपभोक्ता कौन सा देश है? यानी कि उत्पादन भी वही करता है और यूज भी वही करता है, तो ऐसा कौन सा देश है तो जो तंबाकू उगाता भी सबसे ज्यादा और यूज भी सबसे ज्यादा करता है? तो इसका आंसर क्या होगा? चीन। चीन तंबाकू का सबसे बड़ा उत्पादक और उपभोक्ता देश है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और भारत में शीर्ष उत्पादक राज्य कौन सा है? आंध्र प्रदेश है तंबाकू का। भारत में पहली बार चाय का उत्पादन कब हुआ था?
तो भारत में पहली बार चाय का उत्पादन कब हुआ था, किसके समय में हुआ था इनमें से, जल्दी से बताइए। तो चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर होगा लॉर्ड विलियम बेंटिक के समय भारत में पहली बार चाय का उत्पादन हुआ था। और कब हुआ था? ये सन 1834 में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाय की खेती के लिए कौन सी मृदा उपयुक्त है? यानी कि चाय की खेती के लिए कौन सी मृदा अच्छी मानी जाती है इनमें से, जल्दी से बताइए। ऑप्शन ए, बी, सी या डी। चलिए टाइम अप होता है, इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ। इसका आंसर होगा लेटराइट मिट्टी। चाय की खेती के लिए लेटराइट मिट्टी सबसे ज्यादा उपयुक्त मानी जाती है क्योंकि इसमें नाइट्रोजन बहुत ज्यादा उपलब्ध होती है। ओके, नाइट्रोजन बहुत ज्यादा उपलब्ध होती है लेटराइट मिट्टी में, इसलिए चाय की खेती के लिए उपयुक्त मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चाय की प्रमुख किस्म कौन सी है? तो जल्दी से बताइए चाय की प्रमुख किस्म कौन सी है। पांच सेकंड का टाइम है सभी के पास। देखिए मैं फिर आपको बोल रही हूँ, आज वीडियो को सभी को बहुत ध्यान से देखना है क्योंकि एंड तक जितने भी क्वेश्चंस हैं ना आज बहुत अच्छे लेवल के हैं और बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, तो चाय की प्रमुख किस्म कौन सी है? Green gold. Okay, green gold चाय की प्रमुख किस्म है। और पहले नंबर पर चाय सबसे ज्यादा कहाँ पाई होती है? असम में होती है, ये भी याद रखना है। वैसे भी आपको पता ही होना चाहिए इसका आंसर, तो असम की चाय काफी फेमस होती है। चाय की पत्तियों में किसकी प्रचुर मात्रा पाई जाती है? तो जल्दी से बताइए चाय की पत्तियों में क्या सबसे ज्यादा पाया जाता है इनमें से। जल्दी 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 आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स। पांच सेकंड कंप्लीट। तो इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी, यानी कि ए व बी दोनों। यानी कि चाय की पत्तियों में टैनिन भी काफी मात्रा में पाया जाता है और कैफीन भी काफी मात्रा में पाया जाता है। वैसे कॉफी में कैफीन और ज्यादा होता है, लेकिन चाय की पत्तियों में ये दोनों ही चीजें पाई जाती है, टैनिन भी और कैफीन भी। नेक्स्ट क्वेश्चन, सबसे उच्च कोटि का कहवा कौन सा है? तो इनमें से सबसे उच्च कोटि का कहवा कौन सा है, जल्दी से बताइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आज सारे ही क्वेश्चंस बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत अच्छे लेवल के हैं, तो सभी आप ध्यान से देखना है आज का सब कुछ। तो सबसे उच्च कोटि का कहवा कौन सा है? अरेबिका। ओके, जो अरेबिका किस्म होती है वो सबसे उच्च कोटि का कहवा है, और जो रोबस्टा किस्म है ना वो भारत में सबसे ज्यादा उगाई जाती है। अगर पूछा जाए सबसे उच्च कोटि का कहवा कौन सा है तो अरेबिका है, और पूछा जाए भारत में कौन सी किस्म के कहवे की सबसे ज्यादा खेती होती है तो रोबस्टा की सबसे ज्यादा खेती होती है भारत में। ओके, और हाँ एक बात और, पेपर में पूछ लिया जाता है कई बार कि कहवा सबसे पहले कहाँ उगाया गया था, तो ये चिकमंगलूर में उगाया गया था, कर्नाटक राज्य के। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कहवा का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है बताइए। अब आपको ये तो पता चल गया कि कर्नाटक में सबसे पहले उगाई गई थी चिकमंगलूर की पहाड़ियों पर। पेपर में पूछा जाता है कौन सी पहाड़ियों पर सबसे पहले कहवा उगाया गया था, चिकमंगलूर की पहाड़ियों पर, याद रखना है आपको। और सबसे ज्यादा कहाँ पर उगाया जाता है तो कर्नाटक ही इसका आंसर होगा। ओके, इसका आंसर भी कर्नाटक भी होगा। पहले भी कर, सबसे पहले भी कर्नाटक में उगाई गई थी और सबसे ज्यादा भी कहाँ उगाई जाती है, कर्नाटक में ही उगाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, रबड़ किस चीज से प्राप्त होती है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ये एचएसएससी के एग्जाम्स के लिए ही नहीं, ये एसएससी, रेलवे सभी एग्जाम्स के लिए क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो रबड़ किस चीज से प्राप्त होती है इनमें से, जल्दी बताइए, किस किस को पता है इसका आंसर?
ये तो एनसीईआरटी की साइंस की बुक में भी मिलता है ये आंसर। तो इसका आंसर क्या होगा? लेटेक्स। रबड़ किससे प्राप्त होती है? लेटेक्स। लेटेक्स ना एक दूध होता है वृक्ष का, उससे प्राप्त होती है रबड़। ये अमेजन बेसिन के जंगल में पाया जाता है। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत में सर्वाधिक रबड़ उत्पादन किस राज्य में होता है? आपको पता होना चाहिए कि कॉफी का उत्पादन सबसे ज्यादा कहाँ होता है, तंबाकू का उत्पादन सबसे ज्यादा कहाँ होता है, चाय का कहाँ सबसे ज्यादा होता है। जो मेन मेन चीजें हैं ना उनका उत्पादन कहाँ सबसे ज्यादा होता है, जैसे कोयला, मैंगनीज, सबका, क्योंकि इस टाइप का क्वेश्चन पेपर में पूछा जाता है। हाल ही बिजली विभाग के पेपर में भी इस टाइप के कई क्वेश्चन आए थे। तो क्या आंसर होगा इसका? तो इसका आंसर क्या होगा बताइए जल्दी। केरल। ओके, केरल में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। और कौन से देश में कौन से में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है? तो थाईलैंड में होता है। ये क्वेश्चन भी पूछा गया है, राज्य भी पूछा गया है और दूसरे देश भी पूछा गया है कि किस देश में सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। तो थाईलैंड में होता है रबड़ का सबसे ज्यादा उत्पादन। मसालों का सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक देश कौन सा है? यानी कि सबसे ज्यादा उत्पादन भी वही देश करता है, यूज भी वही देश करता है और बेचता भी वही है। ओके, निर्यात करना मतलब दूसरे देशों में भेजना। तो इसका आंसर क्या होगा? भारत। भारत मसालों का सबसे बड़ा उत्पादक, उपभोक्ता और निर्यातक देश है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। और हाँ, अगर स्टेट पूछी जाए कि मसालों की दृष्टि से सर्वाधिक क्षेत्र वाला राज्य कौन सा, एक तो काली मिर्च और इलायची में तो केरल प्रथम है, और मेथी, सौंफ और धनिया में राजस्थान प्रथम है, तो पता होना चाहिए आपको, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारतीय इलायची शोध संस्थान कहाँ है? तो जल्दी बताइए, भारतीय इलायची शोध संस्थान कहाँ है? आंसर दीजिए जल्दी से। तो इसका आंसर क्या होगा? केरल। भारतीय इलायची शोध संस्थान कहाँ है? केरल में है। Okay, very very important question. और केरल ही नंबर वन पर है इलायची उगाने में। ओके, तो नंबर वन पर कौन है? केरल। और इलायची शोध संस्थान भी कहाँ है? केरल में ही है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। धान जीन बैंक कहाँ है? ये क्वेश्चन भी इसलिए इंक्लूड किया गया है क्योंकि प्रीवियस ईयर के पेपरों में पूछा गया है। तो जल्दी से बताइए धान जीन बैंक कहाँ है इनमें से? तो इसका आंसर क्या होगा? फिलीपींस। फिलीपींस देश में है धान जीन बैंक। और आपको पता होना चाहिए जो एशियाई डेवलपमेंट बैंक है वो भी कहाँ है? फिलीपींस में है, फिलीपींस के मनीला में है, सुना होगा आपने कई बार। तो वहीं पर धान जीन बैंक है, ओके, फिलीपींस में ही। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत के कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं? ये क्वेश्चन अभी हाल ही में जब बिजली विभाग का क्लर्क का पेपर हुआ था ना, उसमें पूछा गया था, बिल्कुल डिट्टो यूं का यूं क्वेश्चन। तो भारत के कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं जल्दी से बताइए। चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर होगा पंद्रह। भारत के कृषि जलवायु क्षेत्र कितने हैं? पंद्रह हैं। लेकिन अगर पूछा जाए भारत के कृषि पारिस्थितिकीय क्षेत्र कितने हैं तो बीस होंगे। यदि जलवायु पूछा जाए तो पंद्रह और पारिस्थितिकीय क्षेत्र पूछा जाए तो बीस। इंपॉर्टेंट है, अभी बिजली विभाग के पेपर में पूछा गया था एचएसएससी में ये क्वेश्चन। भारत का जूट क्षेत्र किसे कहा जाता है? तो आई होप इसका आंसर तो सभी को पता ही होगा।
जल्दी बताइए। तो इसका आंसर क्या होगा? पश्चिम बंगाल। भारत का जूट क्षेत्र पश्चिम बंगाल को कहा जाता है। जूट उत्पादन में पश्चिम बंगाल नंबर वन पर है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है? अब मसालों के बारे में मैं आपको बहुत अच्छे से एक्सप्लेन कर चुकी हूँ पीछे, जब मैंने आपको बताया कि सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ होता है, क्या कुछ होता है, तो इसका आंसर अब आई होप सबको पता ही होगा। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा केरल। ओके, मसालों, मसालों का बगीचा किसे कहा जाता है? केरल को कहा जाता है, जहां पर क्या है, इलायची शोध संस्थान भी है केरल में ही, पीछे मैंने आपको बताया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का क्यूबा किसे कहते हैं? आप देखिए, जो चीनी का कटोरा किसे कहते हैं, तो वो क्यूबा को कहते हैं। ओके, तो अब बात ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पर चीनी की ही हो रही होगी, तो भारत का क्यूबा किसे कहा जाता है? तो पता होना चाहिए आपको, मैंने पीछे शुगर के बारे में बताया था आपको, चीनी के बारे में मैंने आपको पीछे बताया था। बात जब भी चीनी की बात आए, चीनी की कटोरा की बात आए, दूसरे देशों का नाम है तो क्यूबा का नाम आता है। बहुत इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, पेपर में पता नहीं कितनी बार पूछा गया है। लेकिन अगर भारत का क्यूबा है तो किसे कहा जाता है? देवरिया को कहा जाता है। देवरिया यूपी में है, मैंने आपको बताया था पहली चीन मिल, चीनी मिल वहीं स्थापित हुई थी, देवरिया के उत्तर प्रदेश में, सन 1903 में। विश्व की रोटी की कटोरी किसे कहा जाता है? तो विश्व की रोटी की कटोरी किसे कहा जाता है, जल्दी से बताइए। देखिए ये नाम काफी फेमस है, इसलिए डाले गए हैं क्वेश्चंस में और पेपर में पूछे भी गए हैं, प्रीवियस ईयर के हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? प्रेरी। विश्व की रोटी का कटोरा किसे कहा जाता है? प्रेरी को कहा जाता है। चावल का कटोरा किसे कहा जाता है? अब ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक तो पेपर में इतनी ही बार पूछा गया है और आई होप सभी स्टूडेंट्स को इसका आंसर पता भी होगा। जल्दी से आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स, इसका तो इसका आंसर जल्दी दीजिए। चलिए इसका आंसर मैं आपको बता ही नहीं रही हूँ, इसका आंसर आप सभी को मुझे कमेंट बॉक्स में देना है, इसका आंसर मैं नहीं बता रही हूँ। सभी स्टूडेंट्स कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए, इसका सबको बताना है क्योंकि ये क्वेश्चन बहुत ज्यादा बार पेपर में पूछा गया है। कहवा पात्र किसे कहा जाता है? जल्दी बताइए, कहवा पात्र किसे कहा जाता है? अब मैंने आपको पीछे कहवा के बारे में इतनी डिटेल दे चुकी हूँ, अब तो आपको पता ही होना चाहिए। अगर हर स्टूडेंट ने मेरी बात बहुत ध्यान से सुनी होगी तो सबको इसका आंसर पता होगा। तो इसका आंसर क्या होगा, जल्दी बताइए क्या होगा इसका आंसर? तो आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर क्या होगा? ब्राजील। ब्राजील को कहा जाता है कहवा पात्र। ओके, ब्राजील में सबसे ज्यादा कॉफी का उत्पादन होता है और ब्राजील से ही कॉफी आई थी। ओके, इंपॉर्टेंट है ये भी, ये मत सोचिएगा दूसरे देश का नाम है तो इंपॉर्टेंट नहीं है। ये क्वेश्चन वही है जो पेपर में बार बार पूछे जाते हैं, इसलिए मैंने इंक्लूड किए हैं। फलों की डलिया किस राज्य को कहा जाता है? तो बताइए फलों की डलिया किस राज्य को कहा जाता है? इनमें से जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स, बहुत इंपॉर्टेंट है ये सारे के सारे क्वेश्चन। तो फलों की डलिया कहा जाता है हिमाचल प्रदेश को। और सेब उत्पादन में भी पहले नंबर पर कौन है? हिमाचल प्रदेश ही है। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। फलों की डलिया भी हिमाचल प्रदेश और सेब उत्पादन में भी पहले नंबर पर कौन है? हिमाचल प्रदेश ही है। 21वीं सदी का पेड़ किसे कहा जाता है? तो बताइए जल्दी से, 21वीं सदी का पेड़ किसे कहा जाता है?
अब ये क्वेश्चंस बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपको पता है। तो इसका आंसर क्या होगा? नीम का पेड़। 21वीं सदी का पेड़ किसे को बोला जाता है? नीम के पेड़ को बोला जाता है। देखिए हर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आज का, क्योंकि ये क्वेश्चंस वो क्वेश्चंस हैं जो एक बार नहीं पेपर में पूछे गए, पता नहीं कितनी ही बार पूछे गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। शुष्क फलों का राजा किसे कहा जाता है? तो शुष्क फलों का राजा इनमें से किसे कहा जाता है? जल्दी से बताइए, जल्दी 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 बताइए, 5 सेकंड का टाइम है सभी के पास है। तो इसका आंसर क्या होगा? बेर। शुष्क फलों का राजा बेर को बोला जाता है। Okay, very very important question. और फलों की रानी किसे बोला जाता है? लीची को बोला जाता है। और फलों का राजा किसे बोला जाता है? आम को बोला जाता है। और शुष्क फलों का राजा बेर को। वनों का राजा किस वृक्ष को कहा जाता है? तो वनों का राजा किस वृक्ष को बोला जाता है? जल्दी से बताइए। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हर एक क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर क्या होगा? टीक। जो टीक वृक्ष होता है ना, उसको वनों का राजा बोला जाता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, उजला सोना किसे कहा जाता है? जल्दी से बताइए, उजला सोना किसे कहा जाता है इनमें से? जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। तो इसका आंसर होगा कपास। उजला सोना कपास को बोला जाता है। ओके, सफेद सोना भी बोला जाता है कपास को, उजला सोना भी बोला जाता है। Very very important question. Okay, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। शाकाहारी मांस किसे कहा जाता है? तो जल्दी बताइए, शाकाहारी मांस किसे कहा जाता है इनमें से? 5 सेकंड का टाइम है सभी स्टूडेंट्स के पास, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। टाइम आप। इसका आंसर क्या होगा? मशरूम। मशरूम को बोला जाता है शाकाहारी मांस। Okay, very very important question. Next question, दलहनों की रानी किसे कहा जाता है? तो जल्दी से आंसर बताइए, दलहनों की रानी किसे कहा जाता है इनमें से? ऑप्शन ए, बी, सी या डी। 5 सेकंड्स का टाइम है सभी के पास, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स। तो इसका आंसर क्या होगा? मटर। दलहनों की रानी मटर को बोला जाता है। Very very important question. Next question, next question है, कॉफी बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? अब मैं आपको सारे वो बोर्ड कराऊंगी जो इंपॉर्टेंट है और पेपर में बार बार पूछे जाते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? कॉफी बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? अब कॉफी बोर्ड का मुख्यालय वहीं पर है जहां कॉफी का सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। और पीछे मैं आपको बता चुकी हूं कि कॉफी का उत्पादन सबसे ज्यादा कहाँ होता है? कर्नाटका में होता है, यानी कि बेंगलुरु। ओके, पेपर में बेंगलुरु भी आ सकता है ऑप्शन में और कर्नाटक भी आ सकता है, सेम है। ओके, आपको पता है बेंगलुरु कर्नाटका की राजधानी है। मसाला बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो जल्दी बताइए, मसाला बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है इनमें से? जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स। तो इसका आंसर क्या होगा? कोची। मसाला बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? कोची में है। और कोची कहाँ है? अब आप समझ ही गए होंगे कोची कहाँ है, क्योंकि मैं पीछे आपको मसालों के बारे में इतनी ज्यादा डिटेल दे चुकी हूँ। मैंने पीछे भी आपको बताया था कि मसालों का सबसे ज्यादा उत्पादन कहाँ होता है? केरल में होता है। तो मसाला बोर्ड का मुख्यालय कहाँ होगा? कोची में, यानी कि केरल में। ऑप्शन में कुछ भी आ सकता है, कोची या केरल, दोनों याद रखने हैं। चाय बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर है? तो चाय बोर्ड का मुख्यालय कहाँ पर है? जल्दी से बताइए, आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स जल्दी से इसका।
चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर होगा कोलकाता, यानी कि पश्चिम बंगाल। ओके, ऑप्शन में कोलकाता भी आ सकता है और पश्चिम बंगाल भी आ सकता है। आपको पता है कोलकाता पश्चिम बंगाल की राजधानी और कोलकाता में चाय बोर्ड का मुख्यालय है। और चाय सबसे ज्यादा कहाँ पर होती है? तो असम में होती है। और चाय बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? तो पश्चिम बंगाल कोलकाता में है। कंफ्यूज नहीं होना, दोनों चीजें अलग अलग हैं। तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? जल्दी से बताइए तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है इनमें से? चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर क्या होगा? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश के गुंटूर में तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय है। ऑप्शन में जरूरी नहीं आंध्र प्रदेश ही आए, गुंटूर भी आ सकता है। तो तंबाकू बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? गुंटूर में। ओके, यानी कि आंध्र प्रदेश में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, कई बार पेपर में पूछा गया है ये, बार बार हर साल किसी न किसी पेपर में ये क्वेश्चन पूछा ही जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। रबर बोर्ड का मुख्यालय कहाँ है? आप जल्दी से बताइए रबर बोर्ड का मुख्यालय इनमें से कहाँ है? जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स। ए बी सी या डी, ओनली फाइव सेकेंड्स। तो इसका आंसर क्या होगा? कोट्टायम, यानी कि कोट्टायम जो कि केरल में ही है, रबर बोर्ड का मुख्यालय भी वहीं पर है। ओके, याद रखिएगा कोट्टायम जो कि केरल में ही है। अब देखिए मसाला बोर्ड का मुख्यालय भी केरल में हो गया, ठीक है, रबर बोर्ड का मुख्यालय भी केरल में हो गया, लेकिन रबर बोर्ड का मुख्यालय कोट्टायम में है और जो मसाला का जो बोर्ड है उसका कहाँ है? कोची में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई? तो भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना कहाँ हुई थी? इनमें से जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट से। जो भी प्रथम होता है आपको पता है कितना इंपॉर्टेंट होता है। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा पंतनगर। पंतनगर में भारत के प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना हुई और पंतनगर उत्तराखंड में है। पेपर में पंतनगर भी आ सकता है और उत्तराखंड भी आ सकता है, तो दोनों ही आपको याद रखने हैं। भारत में प्रथम कृषि विश्वविद्यालय की स्थापना पंतनगर में हुई जो कि उत्तराखंड में है। और उत्तराखंड की हाल ही में एक दूसरी राजधानी भी बनी है, क्या नाम है उसका? आंसर दीजिए। अगर किसी ने करंट अफेयर्स की मेरी वीडियो देखी है, कंप्लीट 2020 के करंट अफेयर बनाए मैंने, अब तक के 2020 के जितने भी करंट अफेयर्स हैं ना, मैंने सारे के सारे उस वीडियो में डाले हैं। अगर किसी ने वो देखी है तो इसका आंसर बहुत इजीली दे पाएगा। चलिए दीजिए उत्तराखंड की राजधानी, नई राजधानी क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो जल्दी बताइए नीली क्रांति का संबंध किससे है? तो इसका आंसर क्या होगा? फाइव सेकंड्स कंप्लीट। इसका आंसर हो गया मत्स्य उत्पादन। नीली क्रांति का संबंध मत्स्य उत्पादन यानी कि मछली उत्पादन से है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अमृत क्रांति का संबंध किससे है? आप जल्दी से बताइए अमृत क्रांति का संबंध किससे है इनमें से। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए सभी स्टूडेंट्स, जल्दी, पांच सेकंड बस सभी के पास। चलिए आंसर मैं आपको बता देती हूँ, इसका आंसर क्या होगा? नदी जोड़ो परियोजना से।
अमृत क्रांति का संबंध है नदी जोड़ो परियोजनाओं से। जितनी भी क्रांति है ना, आपको सभी पता होनी चाहिए। पेपर में क्रांति जरूर पूछी जाती है, आपको पता होगा इस बात का। ओके, वैसे तो मैं animal husbandry में आपको कोई ना कोई क्रांति डालकर याद करा ही दूंगी क्रांतियाँ, कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप वीडियोस देखते रहिए, बस सब याद हो जाएगा आपको। ओके, और आज का लास्ट क्वेश्चन देखते हैं, ऑपरेशन फ्लड कब चलाया गया? अब पहले तो मैं आपको बता देती हूँ ऑपरेशन फ्लड क्या था। ऑपरेशन फ्लड जैसे कि वो हरित क्रांति थी ना, ऐसे ही ऑपरेशन फ्लड था। हरित क्रांति फसलों का उत्पादन बढ़ाने के लिए चलाया गया था और ऑपरेशन फ्लड दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए चलाया गया था। ठीक है ना, किसका उत्पादन बढ़ाने के लिए? दूध का उत्पादन बढ़ाने के लिए चलाया गया था। और ये चलाया गया था सन 1970 में। ओके, कब चलाया गया था ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम? 1970 में। और इसके जनक थे डॉक्टर वर्गीज कुरियन। याद रखना है, पेपर में पूछा जाता है ऑपरेशन फ्लड के जन्मदाता कौन थे, तो डॉक्टर वर्गीज कुरियन थे। और इसी वजह से भारत आज विश्व का सर्वाधिक दूध उत्पादक राष्ट्र है, यानी कि दूध उत्पादन में ना भारत सभी कंट्रीज में नंबर वन है, यानी कि पहले नंबर पर है दूध उत्पादन में भारत है। तो आज का हमारा इंपॉर्टेंट क्विज यहीं पर समाप्त होता है। कमेंट बॉक्स में चलिए सभी स्टूडेंट्स जल्दी से अपना स्कोर टाइप कर दीजिए, जल्दी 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 स्कोर टाइप कर दीजिए कि 50 में से आपके कितने क्वेश्चंस ठीक मिले हैं। और हाँ, ये मैंने अभी 50 क्वेश्चंस कराए हैं, इससे पहले कि अगर 300 क्वेश्चंस की सीरीज किसी ने नहीं देखी है प्रीवियस ईयर की तो उसको भी जरूर देख लीजिएगा, प्लेलिस्ट में आपको वीडियो मिल जाएगी। बहुत इंपॉर्टेंट है वे, क्योंकि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस की सीरीज है वो और बार बार पेपर में पूछी जाती है। तो इससे पहले के तीन क्वेश्चंस भी आप प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं, प्लेलिस्ट में आपको animal husbandry की वीडियो मिल जाएंगी। तो इससे पहले के सारे क्वेश्चंस देख लेना जिसने नहीं देखे हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है। और साथ ही जितना हो सके प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि आपको वीडियो कैसी लगती है, और कोई सुझाव हो वीडियो से रिलेटेड, अपनी सहूलियत के अकॉर्डिंग आपको कुछ चेंज कराना तो वो भी मुझे बता दीजिएगा, मैं आपके सहूलियत के अकॉर्डिंग चेंज कर दूंगी। तो प्लीज़ ज़रूर बताइएगा वीडियो आपको कैसी लगती है, क्योंकि आपके कमेंट से हमें बहुत सपोर्ट मिलता है। तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको वीडियो कैसी लगती है। जितना हो सके वीडियो को अपने फेसबुक, व्हाट्सएप ग्रुप और फ्रेंड्स में शेयर कीजिएगा। ओके, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और हाँ बेल नोटिफिकेशन दबाना मत भूलिएगा नोटिफिकेशंस के लिए। और हाँ, ये तो animal husbandry के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज है, ये प्लेलिस्ट में आप सारी देख सकते हैं। उसके अलावा मैं haryana gk की भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज करा रही हूँ और इंडियन जीके भी की भी। तो जिसको haryana gk के जो अब तक के हरियाणा के एग्जाम्स में पेपर पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट में आप जाकर देख लीजिएगा। ओके, उसमें आपको मिल जाएंगे haryana gk के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की सीरीज। ओके, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Okay, bye bye, thank you, like share and subscribe, thank you.